दोस्तों welcome back my channel latest news. तो latest News में आप सभी का स्वागत है। तो फाइनली गाइस, जितने भी स्टूडेंट ने U.P Scholarship 2022-23 के लिए फॉर्म को अप्लाई कर लिया है, तो फाइनली उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। आज की वीडियो में आप सबको पता लग जाएगा कि आपकी छात्रवृत्ति कब से आएगी एंड जिन छात्रों ने अभी तक आवेदन नहीं कर पाया है, अपने पोर्टल को ओपन करने का इंतजार कर रहे हैं, तो फाइनली आज के डेट में डीडब्ल्यू की तरफ से उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। तो प्लीज़ गाइस, आप सब वीडियो को स्किप करके मत देखना, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले गाइस हम बात कर लेते हैं कि आज के डेट में हिंदुस्तान न्यूज़ की तरफ से एक लेटेस्ट अपडेट है। इस अपडेट में आपको बताया, यहाँ देखिए, इस अपडेट में गाइस आपको बताया जा रहा है, मैं आपको ब्रश ले लूँ ताकि मैं आपको कंप्लीटली गाइड कर सकूँ। तो गाइस यहाँ पे आपको इस अपडेट में बताया जा रहा है कि प्रतिभाशाली छात्रों को मिलेगी विशेष छात्रवृत्ति। तो गाइस ऐसे कौन से छात्र हैं कि इनको विशेष छात्रवृत्ति मिलने वाली है, प्लीज़ आप इसको मिस मत करना, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइस यहाँ पे देख पाएंगे अपना, यहाँ पे आपको स्क्रीन पे साफ साफ दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको बताया जा रहा है, यहाँ पे देखिए ये 24 नवंबर की अपडेट है। एंड गाइस यहाँ पे है कि माध्यमिक शिक्षा परिषद द्वारा आयोजित होने वाली बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण वर्ष 2023 की इंटरमीडिएट परीक्षा के प्रतिभाशाली सभी छात्र छात्राओं को शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा विशेष छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। एंड डी आई ओ एस ने सभी प्रधानाचार्य को पत्र भेजकर नेशनल scholarship पोर्टल को, पोर्टल पर करने का निर्देश दिया, मतलब कि पोर्टल पर करने का निर्देश दिया गया है। एंड गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे कि D I O S Uday Prakash Mishra ने बताया कि विज्ञान वर्ग में 500 से 347, वर्ग के 500 से पाँच तीन सौ इकतालीस तथा मान-, सॉरी मानविकी वर्ग में 500 में से 321 अंक प्राप्त करने वाले ऐसे मेधावी छात्रों को उच्च शिक्षा संस्थान में नियमित रूप से अध्ययनरत, अध्ययनरत होंगे, उन्हें विशेष छात्रवृत्ति के लिए पात्र माना जाएगा। तो गाइस ये आपका 30 नवंबर तक आवेदन करना होगा आपको। तो आप सब इसके लिए एनपीएस की ऑफिशियल साइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। अगर आपको अच्छे नंबर्स आपके हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा scholarship गवर्नमेंट की तरफ से मिलेगा, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर गाइस आपकी छात्रवृत्ति नहीं आ रही है तो आप सब यहाँ से काम कर सकते हो। अब बेसिकली गाइस हम बात कर लेते हैं कि आखिर में आपकी जो छात्रवृत्ति है, जितने छात्रों ने 7 नवंबर से अप्लाई कर लिया उनकी छात्रवृत्ति कब आएगी, एंड जितने छात्रों ने अभी तक अप्लाई नहीं करा है तो उनका पोर्टल कब खुलेगा। तो गाइस यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लॉग डाटा के आधार पर एनआईसी की राज्य इकाई से मार्क्स सृजित करना 10 दिसंबर 2022 से, एंड जनपद स्तरीय विभागीय जानकारी के अधिकारी डिजिटल सिग्नेचर से लॉग डाटा के आधार पर यहाँ पे गाइस क्या है, यहाँ पे थोड़ा ब्लर सा है, यहाँ पे है कि इस आधार पर यहाँ पे देखिए सॉरी ई पेमेंट मतलब कि रोजगार ई पेमेंट के तहत पीएफएमएस प्रणाली के माध्यम से छात्र छात्राओं के आधार लिंक बैंक खाते में खातों में सीधे धनराशि आधारित करना पंद्रह दिसंबर 2022 तक। मतलब कि गाइस यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि पंद्रह दिसंबर से आपकी जो छात्रवृत्ति है वो आपके खाते में आने लग जाएगी। ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, ऐसा गाइस पहली बार होने जा रहा है। क्योंकि गाइस देखिए इस बार क्या है कि आपको मैं सबसे पहले बता दूँ कि आपका जो लास्ट डेट है, जितने बच्चे देख रहे हैं लास्ट डेट वाले, उनका लास्ट डेट क्यों नहीं बढ़ रहा है, क्या है रीजन। देखिए गाइस मैं आप ध्यान सुनना। गाइस पहले क्या होता था कि जो पहले चरण की छात्रवृत्ति होती थी वो 2 अक्टूबर से 6 अक्टूबर के बीच में बांट दी जाती थी बच्चों को, लेकिन इस बार क्या है, ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाया है। पहले चरण की छात्रवृत्ति नहीं बांटी है तो यहाँ पे गाइस क्या हो रहा है कि मतलब अगर पहले चरण की छात्रवृत्ति नहीं बांटी है तो पहले चरण की छात्रवृत्ति दिसंबर महीने में बांटी जाएगी। तो जब पहले चरण की छात्रवृत्ति बांट जाएगी, पहले चरण के जितने बच्चे रहेंगे उनको मिल जाएगा। उसके बाद आपका पोर्टल फिर से खोला जाएगा, फिर से नए आवेदन लिए जाएंगे, उनका भी सब कुछ वेरीफाई करके उनको फरवरी फरवरी महीने में इसका लाभ दिया जाएगा। मतलब गाइस कि अगर आपको मतलब कि जितने छात्रों ने आवेदन कर लिया सात नवंबर से पहले उनको दिसंबर में मिलेगा, एंड जितने भी छात्र दिसंबर दिसंबर जनवरी में करते हैं तो उनको 24 फरवरी को इसका लाभ मिलने लग जाएगा। ये आपके लिए बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी है, आप सब हाइपर मत हो, डी डब्ल्यू वाले ने यही बताया है। ओके, अब बेसिकली गाइस मैंने आपको कई बार बताया कि अगर आपको आपका स्टेटस चेक करना हो या फिर आपको scholarship का पैसा चेक करना हो या फिर आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना हो तो आप सब गूगल पे सर्च करना बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम। जैसे ही आप boards exam dot com search करोगे आपके सामने बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम की ऑफिशियल साइट आएगी, आपको इसी पे क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटर पेजेस आएंगे, आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद गाइस आप यहाँ पे देख पाएंगे यहाँ पे क्या है कि एम सॉरी यहाँ पे यूपी scholarship ऑनलाइन 2022-23 and UP scholarship payment status 2022। तो आप किसी पर, पर भी क्लिक करके अपने पेमेंट का स्टेटस चेक कर सकते हो। यहाँ पे आप आओगे तो यहाँ पे सारा लिंक अवेलेबल है, चाहे आपको करेक्शन करना हो, चाहे आपको आपका पेमेंट चेक करना हो, चाहे आपको अपने डेटा नंबर से अपना स्टेटस चेक करना हो, तो यहाँ से आप सब गाइस सब कुछ आसानी पूर्वक कर पाओगे। एंड गाइस आप नीचे यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे देखिए दो हज़ार दो हज़ार बाईस तेईस वाला पोर्टल है, आपको यहाँ पे ही ध्यान देना होगा। यहाँ पे देखिए दो हज़ार बाईस तेईस का यही पोर्टल दो हज़ार बाईस तेईस वाला है, न्यू वाला ये है। तो यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको नीचे सारा लिंक अवेलेबल है, चाहे आपको आपका पेमेंट चेक करना है, चाहे आपको आधार लिंकिंग स्टेटस चेक करना है। तो गाइस बेसिकली मैंने सारे कवर कर ही लिए हैं। अगर आपको वही अभी भी कोई क्वेश्चन हो कमेंट कर देना, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। अगर आपको फॉर्म फिलअप नहीं हो पा रहा है गाइस, आपका कोई प्रॉब्लम हो रहा है रिन्यूअल वालों को, तो आप सब हमारे इंस्टाग्राम I D Yaduvanshi two four five six पे मैसेज कर देना, मैं आपको गाइस पूरी हेल्प करूंगा। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर से एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना। Bye bye, take care.